हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे double super double trend line. दोस्तों trendline दोनों तरफ बनती है दोस्तों, और वो कैसे बनती है, उसको हमने आज कैसे ट्रेड किया और आप भी उसको कैसे ट्रेड कर सकते हैं। हाई प्रोबेबिलिटी वाले सिनेरियोज हैं, हमने तीन ट्रेड किए, तीनों में प्रॉफिट लिया, सारी डायरेक्शंस में ट्रेड लिए। क्योंकि देखिए जब ये सिनेरियो बनता है डब, ड, ये दोनों trendline यानी ऊपर की तरफ भी trend line, double trend line जिसे बोलते हैं, तो एक बहुत अच्छी मूव दोनों तरफ आती है, तो लेकिन एक तरफ ज़्यादा अच्छी आती है। वो क्या हुआ आज banknifty में, वो सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। इससे पहले दोस्तों एक अनाउंसमेंट, अगर आप ट्रेडिंग लैब का प्रीमियम टेक्निकल एनालिसिस कोर्स जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है शुरुआती ट्रेडर्स को और एडवांस ट्रेडर्स भी इसे कर सकते हैं। दोस्तों हमारी पहल है कि आपको महंगे महंगे कोर्सेज जो मार्केट में बेचे जाते हैं, ठगा जाता है ट्रेडर्स को, वो आपको बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप ये फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाने वाला कोर्स कर सकते हैं। आपको सिर्फ सिर्फ एक फ्री डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट हमारे थ्रू ओपन करना पड़ता है। एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री रहती है। और भी ऑप्शंस है अकाउंट ओपनिंग के, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके कंटेंट आप चेक कर सकते हैं। ट्वेल्व आवर्स का कोर्स है, हिंदी में है। एक हफ्ते के लिए हम आपको यूजर नेम पासवर्ड देते हैं इस प्रीमियम कोर्स का। इसके कंटेंट आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों डायरेक्टली हम चलते हैं या Nifty बैंक के चार्ट पे, और Nifty बैंक के चार्ट पे अगर मैं पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगाऊं तो देखिए क, आ, कल का क्या सिनेरियो था। देखिए कल का सिनेरियो ये था आ, कि कल एक बहुत बड़ी मूव आई थी और हमारी नज़र थी अड़तीस हज़ार के लेवल पे। तो अड़तीस हज़ार का लेवल जो एक्सपेक्टेशन थी आज वो ये थी कि एक बार जो है ना banknifty ऊपर जाएगा और आधे एक घंटे बाद जो है अड़तीस चार सौ से रिजेक्शन लेगा, अड़तीस चार सौ के आसपास या अड़तीस साढ़े तीन सौ के आसपास से रिजेक्शन लेगा। लेकिन ये मॉर्निंग में ही ऊपर गया, फर्स्ट फिफ्टीन मिनट में अड़तीस चार सौ से रिजेक्शन लेके आ गया और पहली कैंडल इसने डोजी बना दी। तो ये सिग्नल आ गया कि ऊपर की तरफ सेलर्स भी बैठे हैं, लेकिन अड़तीस हज़ार का लेवल जो है वो यहाँ पे लाई कर रहा है और अड़तीस हज़ार पे बायर्स भी बैठे हैं। तो ये आज साइडवेज दिन रह सकता है और आखिरी में कोई मोमेंटम ऊपर का या नीचे का देखने को मिल सकता है। तो अगर छोटे टाइम फ्रेम पे हम चलें थ्री मिनट्स के चार्ट पे, तो थ्री मिनट के चार्ट पे दोस्तों पूरा दिन हमने जो है ना वेट किया। इसमें सिंपल लॉजिक है, डबल trendline कैसे फॉर्म होती है ये वाला लॉजिक मैं आपको बता देता हूँ। डबल trendline कैसे फॉर्म होती है, देखिए यहाँ पे साइडवेज फॉर्म हो रहा था तो ऊपर की तरफ एक trendline फॉर्म हो रही थी दोस्तों, ऊपर की तरफ ये वाली trendline फॉर्म हो रही थी। शुरू में ये कुछ ऐसी थी, लेकिन जब ये ये वाला हाई भी आ गया तो ये वाली हमारे पास trendline आ गई। तो जब देखिए एक trendline ऊपर भी बन गई और एक trendline नीचे भी बन गई, तो ये बहुत ज़्यादा जो है ना स्क्वीज हो गया था banknifty अगर आप देखेंगे। और Nifty की भी यही कहानी थी, Nifty की भी ऑलमोस्ट यही कहानी थी। देखिए ऑलमोस्ट इनकी 80 परसेंट एक ही जैसी कहानी रहती है। Nifty भी स्क्वीज हो गया था और banknifty भी स्क्वीज हो गया था। तो यहाँ पे अगर हम हमारे ट्रेड्स देखें तो ये देखिए यहाँ पे तीन ट्रेड्स लिए हैं, लगभग थर्टी थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट है।
यहाँ पे जो ये देखिए ट्रेड, पहला ट्रेड कहाँ पे लिया हमने, देखिए पहला ट्रेड ये वाला हमारा यहाँ पे था कि जब ये वाली ऊपर की trendline यहाँ ब्रेक हो रही थी तो हमने कॉल परचेज कर ली और इस मूव को खाया और यहाँ पे हम एग्जिट हो गए जब ये ऊपर रिजेक्शन लेने लगा, क्योंकि ये हाई के आसपास था और हाई को एक बार में ये नहीं निकालेगा। इस साइकोलॉजी को समझो, क्योंकि सेलर्स यहाँ बैठे हैं, इतनी बड़ी विक यहाँ पे फर्स्ट मिनट जो है फर्स्ट तीन मिनट में ही यहाँ पे इतनी बड़ी विक बन गई, तो हमने ये वाला यहाँ पे इतनी सी मूव लेके एग्जिट कर दिया क्योंकि ये trendline सस्टेन नहीं करनी थी, हमें पता था। उसके बाद दोस्तों देखेंगे आप, उसके बाद नीचे वाली trendline का काम अभी होना बाकी था, ऊपर वाली का काम तो हो गया था ये वाली का, तो ये लेकिन ये वापस नीचे आ गया। तो उसके बाद दोस्तों जब ये यहाँ पे यहाँ पे कहीं पे ब्रेक किया, आ, देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे सस्टेन कर रहा था तो हमने यहीं पे एंट्री ले ली थी, लेकिन हमारी एंट्री थोड़ी जल्दी हो गई। सस्टेन करने के बाद ये ऊपर गया और फिर उसके बाद ये बेरिश कैंडल से दोबारा ब्रेक किया, तो ये बहुत हाई प्रोबेबिलिटी वाला था कि यहाँ पे आप यहाँ पे भी ले सकते थे। सेकंड ट्रेड वहाँ था और देखेंगे आप ये देखिए कॉल जो पहली थी उसमें ये वाला प्रॉफिट है और जो सेकंड वाली जो थी वो वाला अड़तीस हज़ार की पुट ली हमने, उसमें एटीन थाउजेंड का प्रॉफिट है और ये वाली पूरी मूव हमने जो है इसमें ली। उसके बाद दोस्तों जब ये फ्लैग फॉर्मेशन हुआ, अब मैं तीसरा चीज़ भी आपको दिखा देता हूँ। तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि ये बड़ा ब्रेकआउट हो गया पूरे दिन का, उसके बाद आपको छोटे छोटे इसमें फ्लैग्स देखने हैं। अब छोटे छोटे फ्लैग कैसे मिलेंगे? छोटे छोटे फ्लैग आपको ऐसे मिलेंगे, या तो कोई कंसोलिडेशन मिलेगा। देखिए जैसे ये कंसोलिडेशन मिल गया, कंसोलिडेशन के बाद एक ये बेरिश कैंडल मिल गई आपको, समझो इस चीज को, कंसोलिडेशन के बाद ये बेरिश कैंडल मिल गई, तो ये हमने नीचे का मोमेंटम लिया, यहाँ पे नीचे का मोमेंटम भी लिया, तो ये पुट दो बार ट्रेड की थी। उसके बाद देखिए ये अड़तीस पाँच सौ की कॉल भी हमने बेची थी, अड़तीस पाँच सौ की कॉल भी बेची थी, वो नीचे जाके बेची थी क्योंकि उसका प्रीमियम जल्दी डिक्रीज होता। तो हमने यहाँ पे जब ये देखेंगे, यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे ना वो नहीं कर सकते हैं कि आप यहाँ बैठे नहीं रह सकते, ये यहाँ से पलट भी सकता था, तो जो आपने कॉल ली है उसका प्रीमियम बहुत जल्दी डीके होगा, तो आपको कहीं ना कहीं एक बार निकलना पड़ता है प्रॉफिट लेके, फिर उसके बाद कुछ सेटअप बनने का वेट करना पड़ता है, फिर दोबारा ट्रेड में एंटर होना पड़ता है। देखिए यहाँ पे एक और कंसोलिडेशन बन रहा था, ये कंसोलिडेशन जब बन रहा था और यहाँ से ये नीचे की तरफ आ रहा था, तो एक मिनट के टाइम फ्रेम पे हमने ये एंट्री ली और यहाँ पे पाँच हज़ार का ये वाला प्रॉफिट लिया, जो कि कॉल का प्रीमियम बहुत जल्दी डिक्रीज हुआ, अड़तीस पाँच सौ की कॉल थी, हालांकि थोड़ी दूर थी, आ, कोई नहीं, आ, हम इसको अड़तीस हज़ार वाली कॉल को भी यहाँ सेल कर सकते थे, अड़तीस हज़ार वाली कॉल को सेल करते तो उसका प्रीमियम और जल्दी डिके होता, लेकिन अड़तीस पाँच सौ की हमने कॉल आ, सेल करी, उसमें तीस पॉइंट के आसपास हमने प्रीमियम यहाँ ले लिया। तो ये तीन ट्रेड हुए और डबल trendline मेन है लर्निंग यहाँ पे दोस्तों। डबल trendline फॉर्म होती है तो डबल trendline को आप जो है ना बिल्कुल वेट करना पड़ता है। ये देखिए एक trendline ये फॉर्म होती है, एक trendline ये फॉर्म होती है, तो ये दोनों तरफ मूव देगा, एक तरफ छोटी मूव देगा, एक तरफ बड़ी देगा।
आपको ये आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, क्योंकि देखिए banknifty कल बहुत बड़ी मूव की है, banknifty ने कल बहुत बड़ी मूव की है, मोमेंटम किया है, तो इसके बाद ये अड़तीस पाँच सौ को भी निकाल दे, बहुत प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। और फ्राइडे वैसे ही है तो बड़ा मुश्किल काम हो जाता है कि वो निकालेगा उस चीज़ को। तो यहाँ पे आप हाई के पास एग्जिट कर गए, हमारा जो व्यू था वो बिल्कुल ठीक हुआ, यहाँ पे हमने एग्जिट कर दिया। उसके बाद जब ये बड़े वाली trendline मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ये वाली आ, देखेंगे आप यहाँ पे थोड़ा सा, हाँ ये देखिए, ये वाली बड़ी वाली trendline जब ब्रेक हुई, देखिए ब्रेक के बाद यहाँ रीटेस्ट भी हो रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ब्रेक हुआ, ब्रेक के बाद रीटेस्ट हुआ, रीटेस्ट पे आपके जो बेरिश कैंडल बनी तो उस पे आप एंट्री ले सकते थे। हमने यहाँ पे थोड़ा जल्दी ले ली एंट्री, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन व्यू हमारा बिल्कुल ठीक था कि ये यहाँ से ब्रेक करके नीचे जाएगा। और ये trendline बहुत अच्छी trendline बन रही थी, चार पाँच बार टेस्ट हो चुकी थी, इसका टूटना, और ये टूटेगी दोस्तों एक डेढ़ बजे के बाद ही, ऐसा नहीं होगा ये दिन में टूटना बहुत कम प्रोबेबिलिटी है कि बीस परसेंट है, अस्सी परसेंट ऑफ द टाइम दस में से आठ बार अगर ऐसी trendline बनी है तो वो एक डेढ़ दो बजे के बाद ही टूटेगी। डेढ़ दो बजे के बाद जब पूरा यहाँ पे बायर्स आउट हो जाएंगे, सेलर्स का प्रेशर आएगा, तो देख सकते हैं आप कितना। उसके बाद क्या करना होता है आपको, जब, जब ये वाली trendline टूट गई तो आपको यहाँ छोटे-छोटे फ्लैग या छोटे-छोटे बियरिश फ्लैग्स ऊपर की तरफ ब्रेक हो रहे हैं, ये देखे बीरिश कैंडल से, फिर ये देखे कंसोलिडेशन बना ट्रायंगल का, ये ब्रेक हुआ यहाँ पे। तो ये छोटे-छोटे ट्रेड करोगे, इसमें भी प्रीमियम में आपको पाँच सौ रुपये का प्रीमियम ट्रेड करते हो तो पाँच सौ का प्रीमियम सीधा-सीधा इतनी छोटी सी मूव में ही पाँच सौ पचास, पाँच सौ साठ यानी साठ सत्तर रुपये आपको दे ही देता है। तो ऐसे तीन एक देखिए, फिर मैं बता रहा हूं आपको, आप ये नहीं कर सकते कि आप यहाँ से बैठे रहेंगे। अब यहाँ से पलट भी सकता था ना, ये, ये लो पे आया है, ज़रूरी नहीं है कि लो, लो से हमेशा ही ये नीचे ब्रेक करता जाएगा, क्या पता यहाँ पे सस्टेन करके ऊपर चला जाए। तो आपको पता ही है, पुट अगर आप पुट जो है बाय कर रहे हो तो उसका प्रीमियम गलता भी बहुत जल्दी, अगर ये वेंसडे या थर्सडे होता तो उसका प्रीमियम गलता भी बड़ी जल्दी है, प्रीमियम डीके भी बड़ी जल्दी होते हैं, तो आप बैठ नहीं सकते। एक बार अगर आपने पुट परचेज की या कॉल परचेज की तो एक बार एक बड़ी मूव में आपको निकलना पड़ता है, फिर दूसरी वेट करना पड़ता है कि क्या कंटिन्यूएशन दोबारा मिलेगा, तो फिर एंटर करना पड़ता है। अब यहाँ पे हमने कॉल सेल कर दी क्योंकि हमें नहीं एक्सपेक्टेड था कि यहाँ से ज़्यादा नीचे जाएगा, तो हमने कहा अड़तीस पाँच सौ की कॉल जो है ना वो सेल कर देते हैं। अड़तीस पाँच सौ की कॉल सेल करने पे उसका प्रीमियम भी डीके थोड़ा होगा क्योंकि दूर की कॉल है और मार्केट क्लोजिंग आ रहा है और मूव भी मिल रही है थोड़ी नीचे को, तो यहाँ पे ये साइकोलॉजी थी। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो दोस्तों ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।